Hello students, good morning, this is Class 6 तोर हम पढ़ रहें subject English Lit English Lit में आपका first term का slavus complete हो गया, उसको revision करें, revise करें all the chapters, question answer, word meanings, घर बर रहें, स्वरक्षित रहें और आप सभी जानते हैं, unlock 1.0 आसे लागू है it means, आसे जो बंद से लगाई में थी, वो खुल गई हैं, और school reopen होने का time भी fix हो गया है, I mean month fix हो गया है, जुलाई में आपके school reopen होंगे, इसलिए सभी बच्चे अपने study और जो हम slavus हमने फर्स्ट सेंट का, फर्स्ट सेंट, फर्स्ट टर्म का करा दिया है, उसे revise कर लिए लर्ण कर लें, इसके बाद आप केट सेंट होंगे, जह हम दें, और आज हम इंग्लिश लिट में इस थर्ड लेशन देखेंगे, change of flavor, change of flavor, change of flavor में warm-up session में देखेंगे, change में सूता बदलना और flavor में स्ष्वाद, स्ष्वाद का बदलना, Once Emperor Jhaagir took shelter in the house of a simple lady, एक बार Samrat Jhaagir took shelter, एक तुक शेल्टर शरंडली in the house, एक घर में शरंडली of a simple lady, एक सामान्य लेंड लेड़ी, एक सामान्य जमीदार ने, के घर पर उन्होंने वार सरंड लेड़ी, there, वहाँ ही met an intelligent girl, वहाँ पर वह एक बुद्धी मान लड़की से मिला, who compelled him, जिसने उसे मजबूर कर दिया to change his decision, उसका निर्णे बदलने के लिए, by her witty replies, अपने बुद्धी मतापूर उत्तरों से, let's read about their story, आओ हम की कहानी को पढ़े, emperor जहाँगीर, one of the six Mughal emperors who rolled over India, emperor जहाँगीर, छे मुगल सासपों में से एक थे, who rolled, जनोंने सासन किया over India means, भारत पर, जनोंने भारत पर सासन किया, उन में से, छे समराटों में से एक थे, वह है अकवर के सबसे बड़े पुत्र थे, अकवर दा ग्रेट महान, he is remembered for his love, for beauty and justice, he is remembered, उन्हें याद किया जाता है, for his love, उनके प्रेंग के लिए, for beauty, उनके सुन्दरता के प्रेंग के लिए, and justice और न्याए के लिए, उनके सुन्दरता और न्याए के लिए, याद किया, जाता है, he had a big bell, fixed on a golden chain, hung at the gate of the royal palace, he had a big bell fixed, उन्हें एक बहुत बड़ी गंटी, लगाए हुई थी, it means, टाम रखी थी, on a golden chain, एक सोने की जंजीर में, hung at the gate, दर्वाजे पर, of the royal palace, राज सी जो दर्वाजा था, जो महल था, उसके दर्वाजे पर, उन्होंने सोने की जंजीर में, बहुत बड़ी, बहुत बड़ी घंटी लगाए हुई थी, anyone who pulled the chain, कोई भी उस chain को खीशता, was heard, और वह सुनता, and giving justice by him, और उसके द्वारा उसे न्याय दिया जाता था, इस तरह का था उनका न्याय विवस्था, He was also fond of the beauty of the woods, वह सौकीन था, जंगलों की सुन्दर्ता का, दा फ्रेग्नेंस और फ्लों की सुवंद का, और तस्ट अप्रूज और प्रलों के स्वाद का, और उस एम्पर इन आप्रों के स्वाद का, मिनिस्टर्स, कौर्टियर्स and other attendants, अक्सर वह जाय परता था, अपने शामराज में, इतनी अपने राज में, एन अप्रोशेशन एक जुलूज के साथ, अलों विदे मिनिस्टर्प, जिसमें उसके मंत्री होते थे, दरवारी होते थे and other attendants, और दूस्के सही होगी होते थे, but on several occasions, he would go out alone in disguise, और पक्षों आपने, ना राइट दो वर्ड मीनिम, सभी आपको वर्ड मीनिम लिखनी है, और हमने आपको आजे पराग्राफ करा दिया है, इस वर्ड मीनिमों को राइट करेंगे, और वीड दिस चेप्टर, लेशन खड़ चल रहा है हमारा, इस लेशन को पढ़ेंगे सभी, और अदर लाइन दे ट्पीगर वर्ड यह आपका उम्वर्क है, और आपका फॉस्ट, हम फिर रडवीट कर रहा हूं, जो आपका फॉस्ट टर्म के एक्जाम सेट में स्लेवस था, वो आपका कम्प्लीट हो गया है, रिवाइज ओल दा स्लेवस, आपको कम्प्लीट स्लेवस रिवाइज करना है, जिससे आप आने वाल टाइम में जब भी आप सुलाएं, तो आपकी जो एजूपेशन है वो वीक ना रहे, आप क्लास में वीक ना रहे, ओके, ना वैक दावर्ड मीनिंग्स और आई होब सभी ने अपनी फेर नोट्वुक्स कम्प्लीक कर ली होंगे, जिन वच्चों ने नहीं किये, वो आगे कर ले, थेंक यूँ,